हेलो फ्रेंड्स, तो आप आ chuke hain hamare channel tutorial tech में। तो doston aaj हम बात करने वाले हैं कि अपने photo ka background kaise हम हटा सकते हैं। हटाकर doston सिर्फ photo को और उससे थंबनेल बहुत सारे यूजेस कर सकते हैं, जैसे यूट्यूब थंबनेल बनाना हो गया यूट्यूब का, फिर बहुत सारे ऐसे चीज़ हैं जो हम उससे कर सकते हैं। तो doston आप सिर्फ इसको 10 सेकेंड में कर सकते हैं। सबसे पहले doston मैं आपसे ये बोलना चाहता हूँ कि आपने channel को subscribe नहीं किया है तो कर दें और Bell icon को दबा दे ताकि और घंटी को बजा दे ताकि मेरा नया से नया वीडियो पहुँचे आप तक सबसे पहले। तो doston क्या करना है, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना है और प्ले स्टोर में जाने के बाद doston यहाँ पे क्या करना है, background इरेजर, अच्छा नेट बंद है, background इरेजर सीधा क्लिक करना है और इसको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद doston क्या करना है, सर्च करने के बाद doston क्या करना है, देखिए मैंने यहाँ पे इस तरह का, इस तरह का आपको आइकॉन दिखेगा, यहाँ पे देख सकते हैं यही background इरेजर है। तो क्या करना है, इसको सीधा इंस्टॉल करने के बाद ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद doston देखिए आपके सामने ये इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे लोड इमेज पे आपको क्लिक कर देना है, लोड इमेज पे आपको क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद doston देखिए आपको क्या करना है, एक photo को उठाना है, ठीक है। जैसे देखिए मैंने यहाँ पे बहुत सारे यूट्यूब का थंबनेल बना रखा है, ठीक है, तो आप भी यहाँ पे बना सकते हो। तो लोड इमेज पे क्लिक करने के बाद doston मान लो मैं एक यहाँ पे photo ले लेता हूँ, एक आसान सा photo, मान लो मैंने ये photo ले लिया, ठीक। photo लेने के बाद doston क्या करना है, देखिए आपको सीधा यहाँ पे ड्रैग करना है। यहाँ पे फिर देखिए photo लेने के बाद इस अपने मुताबिक एडजस्ट भी कर सकते हैं, इसको कितना चाहिए। जैसे मैं यहाँ एडजस्ट कर लेता हूँ, जैसे मान लीजिए मेरे को इतना ही, अभी जल्दी से जल्दी वीडियो लंबा ना हो करके दिखा देता हूँ। मान लीजिए ये मेरा photo हो गया, ठीक है। अब इसका background कैसे हटा सकते हैं, तो देखिए doston यहाँ पे आपको ब्रश का साइज मिल जाता है, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे इरेजर का साइन है, इसका बड़ा या छोटा भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे बड़ा या छोटा हो रहा है, देख सकते हैं। तो अभी मैं इसे छोटा ही रखता हूँ, इतना छोटा रखता हूँ। और देखिए यहाँ पे फिर मान लीजिए यहाँ पे देख सकते हैं आप बड़ा या छोटा आप कर सकते हैं। फिर क्या करना है आपको, यहाँ पे जूम करना है, ठीक। जूम करने के बाद doston देखिए यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे सीधा आपको ड्रैग करके ऐसे लाना है। लाने के बाद doston क्या करना है, यहाँ पे मैं जल्दी जल्दी आपको दिखा दे रहा हूँ, उतना बढ़िया से मैं नहीं करूँगा।
तो दोस्तों अभी वीडियो को पॉज करता हूँ, फिर मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं दोस्तों मैंने यहाँ पे ऐसे कट कर दिया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे कट करने के बाद दोस्तों क्या करना है, सीधा आपको इस वाले देखिए यहाँ पे जैसे मान लीजिए कि मैं यहाँ मेरा कुछ गलती हो जाता है, ठीक, गलती होने के पास, गलती होने के बाद क्या करना है आपको, यहाँ पे देखिए रिपेयर का ऑप्शन मिलेगा, आप देख सकते हैं। रिपेयर पे क्लिक करने के बाद देखिए आपको सीधा यहाँ पे ऐसे कर देना है। ऐसे करने से क्या होगा दोस्तों कि जो अभी आपसे गलती हुई होगी वो मिट जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो मिटाने के बाद दोस्तों चलिए फिर मैं बताता हूँ। फिर देखिए यहाँ पे इरेजर के ऑप्शन पे जाना है, फिर इसका जो साइज है इसको बड़ा करते हैं, ठीक है। बड़ा करने के बाद देखिए यहाँ पे मैं इसको ईज़िली यहाँ पे मिटा देता हूँ। मिटाने के बाद देखिए अब यहाँ हमारा मिटने वाला है और देखिए यहाँ पे पूरी तरह से मिट चुका है। और देखिए यहाँ पे एक गलती भी हो गई है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये देखिए मान लीजिए मेरी गलती हो गई तो यहाँ रिपेयर पे क्लिक करके फिर आप यहाँ पे फिर से कर सकते हैं, ठीक है। तो हो जाने के बाद फिर देखिए यहाँ पे जैसे करने के बाद क्या करना है आपको, सीधा यहाँ पे आप अपने बारीकी से कर लीजिए अपने मुताबिक कैसे आपको काम करना है यहाँ पे। फिर देखिए करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखेगा यहाँ पे डन का, आप देख सकते हैं डन पे क्लिक कर देना है। तो देखिए यहाँ पे मेरा थोड़ा बहुत गलती रह गया है, देख सकते हैं, लेकिन आप अपने से अपने मुताबिक कर लीजिए। और यहाँ पे आप इसका देख सकते हैं one two three four five इसका स्मूथनेस है, ठीक। जितना आप स्मूथनेस इसका बढ़ाएंगे उतना ही आपको बढ़िया इफेक्ट मिलेगा। जैसे मैं फाइव पे करता हूँ। फिर देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, सेव के बटन पे क्लिक कर देना है। सेव करने के बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे मेरा सेव हो चुका है। तो चलिए मैं देख लेता हूँ कि ये मेरा सेव हुआ है कि नहीं। तो देखिए मैं गया यहाँ पे फाइल पे, फिर photo पे और यहाँ कैमरा, तो कैमरा पे मेरे को जाना नहीं है। यहाँ पे देखिए इरेजर, इरेजर पे देखिए, देखिए ये मेरा यहाँ पे background हट चुका है। थोड़ा बहुत गलतियाँ हो गई है, जैसे यहाँ पे हो गया, यहाँ पे, तो आप अपने हिसाब से अपने कर लीजिएगा, क्योंकि मैं वीडियो बना रहा हूँ, जल्दी से जल्दी मेरे को वीडियो ख़त्म करना है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में। आप उम्मीद है कि बहुत बढ़िया से सीख लिए होंगे। तो दोस्तों आप चैनल को ज़रूर से ज़रूर subscribe कीजिए, सपोर्ट कीजिए और मिलते हैं अब अगली वीडियो में। आज के लिए इतना ही रहिए, कोरोना से बचिए दोस्तों, घर पे ही रहिए। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye, see you, tata.